कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime TV, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों से। खबर लखनऊ से है, जहां सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन से पूरे देश में शोक की लहर है। तो वहीं उत्तर प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता के के पांडे ने Prime TV से के संवाददाता से बातचीत करते हुए कहा कि नेताजी के निधन से प्रदेश की जनता में शोक की लहर है। उन्होंने बताया कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी भारत जोड़ो यात्रा रोककर पुष्प चक्र लेकर श्रद्धांजलि देने के लिए सैफई रवाना हो गए हैं।
लखनऊ के कांग्रेस पार्टी के मुख्यालय पे, जहां हमारे साथ हैं कांग्रेस के प्रवक्ता के के पांडे जी। सर, आज मुलायम सिंह यादव जी के निधन की सूचना मिली है, तो ये भारतीय राजनीति में कितनी बड़ी क्षति है?
नहीं नहीं, मुलायम सिंह जी एक ज़मीन से निकले हुए बहुत ही बड़ी ऊंचाई तक पहुंचने वाले नेता थे और सबसे बड़ी बात यह है कि इतनी ऊंचाई पे पहुंचने के बाद भी उन्होंने अपने ज़मीनी लोगों को कभी भूलने का प्रयास नहीं किया। एक बार देश के रक्षा मंत्री, तीन बार मुख्यमंत्री, नौ बार विधायक और सात बार सांसद रहने का जिसे गौरव प्राप्त हुआ हो, और एक पार्टी बना करके उन्होंने तीन बार अपनी पार्टी से उत्तर प्रदेश का नेतृत्व किया। यह अपने आप में मुलायम सिंह जी की यह काबिलियत रही है और निश्चित रूप से आज मुलायम सिंह जी का न रहना प्रत्येक प्रदेशवासी और देशवासी के लिए बहुत ही दुख का विषय है। कांग्रेस पार्टी उनके इस शोक में संवेदना व्यक्त करती है। राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा पे हैं और जैसे ही उनको सूचना मिली, उन्होंने यात्रा के दौरान ही श्रद्धांजलि सभा करके उनको जो है संवेदना व्यक्त की है, उनको श्रद्धांजलि अर्पित की है। प्रियंका गांधी जी ने श्रद्धांजलि दिया है, श्रीमती सोनिया गांधी जी ने श्रद्धांजलि दिया है और अभी हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी श्री बृजलाल खाबरी जी पुष्प चक्र लेके श्रीमती सोनिया जी, राहुल जी और प्रियंका जी की ओर से सैफई गए हैं, लगभग इस समय वहां पहुंच गए होंगे और वहां वह पुष्प चक्र इन तीनों हमारे सम्मानित बड़े नेताओं की ओर से श्री मुलायम सिंह यादव जी को समर्पित करेंगे, उनको श्रद्धांजलि के रूप में अर्पित करेंगे। और मुलायम सिंह जी का निधन बहुत ही दुखद है और इसकी इस क्षति की भरपाई आने वाले दिन में होना।
खबर लखनऊ से है, जहां उत्तर प्रदेश के तीन बार सीएम और रक्षा मंत्री रहे मुलायम सिंह यादव के निधन पर देश भर में शोक की लहर है। धरतीपुत्र कहे जाने वाले नेताजी आम कार्यकर्ता को उसके नाम से जानते थे। साथ ही मुलायम सिंह यादव जैसे नेता का निधन स्वच्छ भारतीय राजनीति के लिए एक अच्छी खबर नहीं है।
जनता पार्टी के लखनऊ स्थित कार्यालय पे पहुंच चुके हैं, जहां हम भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हरीश चंद्र श्रीवास्तव जी से जानेंगे कि माननीय मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद कितनी क्षति है ये भारतीय राजनीति के लिए।
आदरणीय मुलायम सिंह जी समाजवादी आंदोलन के एक उत्तर प्रदेश में एक बड़े स्तंभ थे, आम लोगों की संवेदनाओं से जुड़े हुए थे और पूरे प्रदेश में समाजवादी पार्टी के नेता के रूप में और एक, अ, समाजवादी पार्टी के मुखिया के रूप में एक उन्होंने सामाजिक और राजनीतिक जीवन पे एक अपना प्रभाव छोड़ा और उनके निधन से एक उत्तर प्रदेश के सामाजिक राजनीतिक जीवन में एक बड़ी रिक्तता आई है। पूरे देश में उनकी पहचान एक समाजवादी नेता के रूप में थी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के साथ-साथ देश के रक्षा मंत्री के पद पे भी वो रहे थे और अनेकों बार वो विधानसभा के सदस्य और लोकसभा के सदस्य रहे थे। हम अपनी विनम्र श्रद्धांजलि उनको, अ, अर्पित करते हैं और यह समाजवादी पार्टी के लिए एक बड़ी क्षति है, अपूर्णीय क्षति है और साथ ही उत्तर प्रदेश के सामाजिक राजनीतिक जीवन के लिए भी एक बड़ी अपूर्णीय क्षति है।
तो जैसा कि आपने देखा कि माननीय मुलायम सिंह यादव जी के निधन के बाद से समाजवादी पार्टी ही नहीं बल्कि उनके विपक्ष की पार्टियां, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे देश की कोई भी अन्य विपक्षी पार्टियां हों, सभी में एक शोक की लहर है। अभी हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हरीश चंद्र श्रीवास्तव जी थे, जिन्होंने अपने स्टेटमेंट में बताया कि किस तरह से उनका जाना एक राजनीतिक क्षति है इस देश के लिए। मैं विवेक शाही, prime TV.
लखनऊ में डॉक्टर गैराज फ्रेंचाइजी वर्कशॉप का भव्य उद्घाटन किया गया, जिसके चलते जेपी ऑटोमोबाइल्स के नाम पर doctor garage high tech two wheelers और 35वीं का कार्यशाला फ्रेंचाइजी की शुरुआत की गई। बता दें कि डॉक्टर गैराज ने 18 महीने की छोटी अवधि में ऑटोमोबाइल क्षेत्र में एक विशिष्ट पहचान बनाते हुए भारत के 7 राज्यों और 29 शहरों में 55 कार्यशालाओं का एक बेहतरीन नेटवर्क स्थापित किया है। खबर मैनपुरी से, जहां सपा सांसद मुलायम सिंह यादव के निधन पर उनके संसदीय क्षेत्र में शोक की लहर है। जनपद में हर कोई उनके निधन पर शोक संवेदना प्रकट कर रहे हैं। भाजपा विधायक प्रेम सिंह शाक्य सपा कार्यालय पहुंच नेताजी के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि नेताजी ने रक्षा मंत्री रहते हुए शहीदों के पार्थिव शरीर को उनके घर तक पहुंचाने का ऐतिहासिक निर्णय किया था।
हर साल पूरे विश्व में 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य दुनिया भर में मानसिक स्वास्थ्य से मुद्दों पर के बारे में जागरूकता बढ़ाना और मानसिक स्वास्थ्य के सम-, समर्थन में प्रयास करना रहता है। बीते सालों में कोरोना महामारी के चलते सभी की मानसिक सेहत काफी प्रभावित हुई है। ऐसे में इन साल वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे पर प्रयाग में मानसिक टीम ने एक दिवसीय निःशुल्क स्वास्थ्य जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया।
आज मोतीलाल नेहरू मंडलीय चिकित्सालय के प्रांगण में जिला मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम की पूरी टीम के द्वारा एक दिवसीय निःशुल्क मानसिक स्वास्थ्य उपचार, जागरूकता और दिव्यांगता प्रमाणीकरण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। और हर साल हम लोग विश्व मानसिक स्वास्थ्य का जो आयोजन है बहुत भव्य तरीके से करते हैं और इस बार भी हमारा उद्देश्य है कि जितनी ज़्यादा हो सके हम लोगों के अंदर मानसिक स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता प्रदान कर सके और मानसिक स्वास्थ्य संबंधी उपचार घर घर तक पहुँचा सके।
लखनऊ में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस के मौके पर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम में नोडल अधिकारी ने कहा कि मानसिक स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के प्रति लोगों को जागरूक कराने के उद्देश्य से हर साल 10 अक्टूबर को मा-, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। इस साल इस दिवस की थीम है सभी के लिए मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण को वैश्विक प्राथमिकता बनाएं। उन्होंने कहा कि लोग जल्द स्वीकार नहीं करते पर वह मानसिक तौर पर अस्वस्थ हैं। इस मौके पर अपर मुख्य चिकित्सा अधिकारी, उप मुख्य चिकित्सा अधिकारी और जिला स्वास्थ्य चिकित्सा एवं सूचना अधिकारी भी मौजूद रहे। खबर कुशीनगर से, जहां पुलिस अधीक्षक के नेतृत्व में अपराध और अपराधियों के नियंत्रण को लेकर चलाए जा रहे अभियान के तहत जनपद पुलिस की टीम ने चोरी की घटना अंजाम देने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह के 8 सदस्यों को गिरफ्तार किया, जिसके पास से लाखों रुपए के नकदी समेत कई कीमती सामान भी बरामद किए गए हैं। वहीं पुलिस ने चोरी के आरोपियों को जेल भेजकर अन्य आरोपियों की तलाश में जुट गई है।
बेसिकली ये घुमंतू किस्म के लोग हैं जो अलग अलग राज्यों में अलग अलग शहरों में जाते हैं और कुछ दिनों तक रुकते हैं, रेकी का काम करते हैं, फिर वहाँ चोरी की वारदात करके दूसरे प्रदेशों और दूसरे राज्यों में चले जाते हैं। तो इनको पकड़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन अगर सही समय पर कार्रवाई कर ली जाए तो रिकवरी हो जाती है और इनकी गिरफ्तारी भी होती है।
गोरखपुर में समाजवादी महासभा के अधिवक्ता ने शोक जताया है। बताया कि समाजवादी पार्टी के मुखिया और संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन की दुखद खबर सुनते ही कार्यकर्ताओं और प्रदेश के जनता में शोक की लहर दौड़ गई है। इस पर समाजवादी अधिवक्ता समाज के निवर्तमान जिला सचिव विष्णु मोहन सिंह यादव ने कहा कि नेताजी ने अधिवक्ता समाज के लिए जितना किया उतना किसी और ने नहीं किया।
माननीय नेताजी आज दस दस दो हज़ार बाईस को स्वर्गवास हो गया है उनका। हम लोग बहुत दुखी हैं। हम समाजवादी पार्टी के लोग और समस्त अधिवक्ता समाज उनसे व्यथित है और इस शोक की घड़ी में शब्द नहीं निकल रहे हैं, लेकिन पूर्व रक्षा मंत्री एवं तीन बार के मुख्यमंत्री रहे हमारे माननीय नेताजी मुलायम सिंह यादव जी जो अधिवक्ता समाज के लिए किए हैं वह कोई और नहीं करेगा। और पूरे संपूर्ण उत्तर प्रदेश के अधिवक्ताओं के लिए बहुत ही लाभान्वित अनेक योजनाओं को चलाया है। इसके लिए नेताजी को धन्यवाद। लेकिन आज हम बहुत दुखी हैं।
उत्तर प्रदेश के तीन बार रहे मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव का निधन हो गया है। आपको बता दें कि पूर्व सांसद ने शोक व्यक्त जताया है। बता दें, समाजवादी पार्टी के मुखिया और संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन की दुखद खबर सुनते ही पूर्व सांसद ने कहा कि मुलायम सिंह यादव जनसभाओं में कल्याण सिंह को बड़ा भाई कहकर बुलाते थे और उन्हें अपनी पार्टी के मंचों पर सम्मान देते थे। उन्होंने बताया कि जब कल्याण सिंह बुलंदशहर लोकसभा चुनाव लड़ रहे थे तब मुलायम सिंह यादव ने परोक्ष रूप से उन्हें मदद भी की थी।
उस समय सबसे बड़ी बात है कि विपक्षी नेता का भी वो सम्मान करते थे। कल्याण सिंह जी के कद को और उनके कारनामों को भी उन्होंने जनता के हितों के लिए स्वीकार किया। और जब कल्याण सिंह जी पर बुरा वक्त आया था तो उन्होंने सहारा दिया। जब उन्होंने आरकेपी बनाई थी तो उस समय उन्होंने अपने अपने पार्टी में से उन्हें कई टिकट उनके कोटे में दिए और उनको पुनर्जीवित किया। और आज यही कारण है कि कल्याण सिंह का परिवार उस सम्मान को पा रहा है। अगर द्वेष भावना होती, अगर वो अपने विपक्षी नेता को मिटाना चाहते तो सहारा नहीं देते। यही तो बड़प्पन की राजनीति, खुले दिल की राजनीति और वक्त के अनुसार चलने की राजनीति को ही तो माननीय मुलायम सिंह यादव कहते हैं, जिसको आज पूरा देश स्वीकार कर रहा है। उस समय सबसे बड़ी बात है कि विपक्षी नेता का भी वो सम्मान करते थे।
खबर अलीगढ़ से, जहाँ जिलाधिकारी ने दूर दराज इलाके से आने वाले फरियादियों की समस्याओं के निवारण के लिए डीएम वार रूम ने व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। साथ ही अधिकारियों को व्हाट्सएप से आने वाली शिकायतों के जल्द से जल्द निवारण करने के निर्देश भी जारी किए हैं।
कि माननीय मुख्यमंत्री जी की ये टॉप प्रायोरिटी है कि जन शिकायतों का न केवल निस्तारण हो बल्कि उनका गुणवत्ता परक निस्तारण हो और उनका संतुष्टि का स्तर बढ़े। इस नज़रिए से आईजीआरएस पोर्टल और प्रातःकाल साढ़े नौ बजे से हम लोग बैठते हैं यहाँ जन सुनवाई के लिए बारह बजे तक अनिवार्य रूप से बैठते हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर कोई आता रहता है तो उससे मिलते रहते हैं। थाना दिवस, तहसील दिवस और बहुत सारे और फॉर्म हैं जिनके माध्यम से लोग अपनी बातें कहने के लिए विभिन्न विभागों की शिकायतें लेकर हम तक आते हैं।
खबर अलीगढ़ से, जहाँ ग्राम पंचायत चुनाव को लेकर विपक्ष के लोगों ने पंचायत अधिकारियों से मारपीट की है, तो वहीं ग्रामीणों ने पूरे प्रकरण की निष्पक्ष जांच कराकर उचित उम्मीदवारों को प्रमाण पत्र जारी कर ग्राम पंचायत दादो में रुके विकास कार्य सुचारू तरीके से कराने की मांग की गई है।
ग्राम पंचायत दादों में रामेश्वर सिंह यादव जो कि पहले रामेश्वर सिंह यादव जो पहले प्रधान थे, उनकी जाँच कराई गई। जाँच कराने पर उन पर गबन का आरोप लगा। वित्तीय एवं प्रशासनिक अधिकारियों के सीज कर दिए गए। जिला अधिकारी महोदय द्वारा आदेश किया गया कि तीन सदस्यीय समिति का चयन हो।
कि जो दादों की ग्राम पंचायत को लेकर समिति ने एक सदस्य को जो चुना है और उम्मीद ये है कि यहाँ पर न्याय मिलेगा पूरी पारदर्शिता के साथ। हमें प्रमाण पत्र अभी उपलब्ध नहीं कराया गया है, तो इसी आशा और विश्वास के साथ आए कि जब हम निर्वाचन प्रक्रिया के अंतर्गत जब हमारा चयन हो चुका।
गोंडा के करनैलगंज स्थानीय कस्बा पुलिस चौकी के गांधीनगर निवासी पति पत्नी को नकाबपोश युवक ने चाकू से शरीर पर कई बार वार करके गंभीर रूप से घायल कर दिया है। तो वहीं चीख पुकार सुनकर आसपास के लोगों दौड़ पड़े, लेकिन अब तक हमलावर युवक फरार हो गया था। सूचना मिलते ही चौकी प्रभारी पुलिस टीम के साथ घायल महिला के घर पहुंचे, जहां परिजनों को साथ लेकर आनन फानन में स्थानीय लोगों ने सीएचसी में उन्हें भर्ती कराया और चिकित्सकों ने स्थिति गंभीर देखते हुए प्राथमिक उपचार कर जिला अस्पताल रेफर कर दिया। खबर संभल से है, जहां ईद मिलादुन्नबी का जुलूस शहर के पूरे उत्साह के साथ निकाला गया। पैगंबर इस्लाम की विलादत के मौके पर मदरसा अमीन उल उलूम और जुलूस को रवाना किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में मुस्लिम समुदाय के लोग शामिल हुए। वहीं पूरे कार्यक्रम में शांति व्यवस्था का पूरा ध्यान रखते हुए जुलूस निकाला गया। खबर गोरखपुर से है, जहां राप्ती नदी के बड़े जलस्तर से बहरामपुर और आसपास के गांव पूरी तरह से जलमग्न हो गए हैं। तो वहीं कई ग्रामीणों के आशियाना बाढ़ में पानी में तबाह हो गए, जिसके कारण ग्रामीण सड़कों पर रहने को मजबूर हैं। बता दें कि Prime TV के संवाददाता हिमांशु श्रीवास्तव ने इलाके का जायजा लिया। बारिश का सितम थमने का नाम नहीं ले रहा है। पिछले 24 घंटे से हो रही बारिश ने हर तरफ तबाही मचा रखी है। आपको बता दें कि बुलंदशहर में लगभग 25 से ज्यादा मकान गिर चुके हैं। वहीं मकानों के मलबे में दबने से दो लोगों की मौत भी हो गई और कई लोग घायल हो गए हैं। घायलों का अलग अलग अस्पतालों में इलाज चल रहा है। मृतकों के परिजनों को सरकार से उम्मीद है कि सरकार उनकी कुछ सहायता करेगी।
जैसा कि आप जानते हैं, पिछले तीन दिनों से लगातार बरसात हो रही है और अतिवृष्टि के कारण लगभग 20 से 25 मकान क्षतिग्रस्त हुए हैं। एक डिबाई तहसील में और एक शिकारपुर तहसील में जनहानि भी हुई है। हमारे सभी अधिकारी भ्रमण कर रहे हैं, सब जगह हम लोगों ने भ्रमण कर लिया है और जो जो भी अनुमन्य सहायता है वो उनको उपलब्ध कराई जा रही है। इसके अलावा फसलों को भी काफ़ी क्षति हुई है। हम लोगों ने सभी अधिकारियों के साथ रात में ही बैठक करके उनका सर्वे करवा रहे हैं और जो भी किसान भाइयों को अनुमन्य सहायता होगी वो ज़रूर हम दिलाएंगे। और जो हमारे दुर्भाग्यपूर्ण से जो जिन दो लोगों की मृत्यु हुई है उनको भी चार चार लाख रुपए का मुआवजा दिया जा रहा है। इसके अलावा दो बकरियों की भी डेथ हुई है।
खबर यूपी के सीतापुर से, जहां तालगांव क्षेत्र के निकट पुल पर बैठे चार ग्रामीणों पर अचानक आकाशीय बिजली गिर गई, जिससे पुल पर बैठे चार ग्रामीण घायल हो गए। उन्हें निकटतम सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उनकी हालत खतरे से बाहर बताई है। आपको बता दें कि आकाशीय बिजली गिरने से पुल में और पुल की दीवार में दरार पड़ गई है, जिसकी जानकारी प्रशासन के आला अधिकारियों को दे दी गई है। खबर लखनऊ से, जहां 2014 में किडनी का इलाज करते समय पीड़ित की निजी अस्पताल में मौत हो गई थी। वहीं परिजनों ने बताया कि अस्पताल संचालक और डॉक्टरों की लापरवाही के कारण मरीज की मौत हो गई। बता दें कि पीड़ित ने बेटे ने सीएम पोर्टल, पीएम और प्रदेश के न्यायालय में इस मामले की शिकायत की थी, जिस पर कंज्यूमर कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए अस्पताल संचालक से मृतक के परिजनों को सीएमओ के माध्यम से पांच लाख रुपए का जुर्माने के निर्देश जारी किए थे। पिता की मौत पर न्याय की लड़ाई लड़ रहे बेटे ने सरकार से गुहार लगाते हुए निजी डॉक्टरों की मनमानी पर रोक लगाने की मांग की है। उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।